उमीदे दोस्तों आप सब बहुत अच्छे से होंगे दोस्तों स्वागत आपका एक बर फिर से एक मैराथन क्लास में और इसमें हम देखेंगे आपके B8 के Psychology of Learning and Development अधिगम एवं विकास के मनोविज्यान के सारी important questions जो mostly, repeatedly आपके exams में पूछे जाते हैं तो हम 20 questions को आज देखेंगे जो कि हर साल इन में से प्रशन पूछे जाते हैं तो अगर आप इस 20 प्रशन को देखते हैं तो यकीन मानें इस topic से आपको आपके exams के इस paper Psychology of Learning and Development अधिगम का विकास एवं मनोविज्यान या फिर बाल विकास एवं मनोविज्यान में आपको जरूर आपके question मिलेगे तो जली दोस्तो इस वीडियो को सुरू करते हैं आपके पहले question से और आपका पहला प्रशन है दोस्तो ये जो प्रशन है कई बार आप से पूछा गया है और प्रशन बड़ा आसान साधार अर्शा प्रशन है कि मनोविज्यान का अर्थ क्या है या फिर मनोविज्यान से आप क्या समझते हैं what do you mean by psychology तो चली psychology किसे कहते हैं दोस्तो psychology वह विद्या है जो प्राड़ी के मनुस्य मानसिक प्रक्रिया अनुभो एव्यक्त या अव्यवक्त वहवारों का करंबत तथा विज्यानिक अध्यन करता है मतलब मनुस्य के या फिर जानवर के या फिर पसूपक्षियों के वियक्त या अव्यवक्त वहवार उनके मानसिक प्रक्रिया उनकी अनुभों के बारे में वैज्यानिक अध्यान करने की विधी का कहलाती है मनुविज्यानिक कहलाती है मनुविज्यान में मानों के मस्तिस्क एवं वहवार का अध्यान वातावरण के परिपेक्ष में किया जाता है कि एक मनुस्य वातावरण में कैसे वो react करता है, कैसे अपना response करता है, अब मनुव विज्ञान एक ऐसा विज्ञान है, जो परिछडिये वहवार, यानि कि observer behavior का अध्यान करता है, कि किसी बालक का आप observation कैसे करते हैं, इस चीज़ का अध्यान करता है, इस दिरिष्टे से मनु वहवार के अंत्रकत, वहवार एवं पसु वहवार, मानो वहवार एवं पसु वहवार दोनों आते हैं, अब यहाँ पर समझ जाए, हम अक्सर हम language किताबी नहीं है, आम बोल चाल की भासान है, मनो विज्ञान का अर्थ हो दाए है, दोस्तों, आपके मन का, आपके वहवार क मस्तिस क्रियाओं का अध्यान करना, विज्ञानी का अध्यान करना, इसी को हम मनो विज्ञान का अर्थ कहते हैं, अगर हम मनो विज्ञान के साब्दिक अर्थ की बात करें, तो मनो विज्ञान, मन का विज्ञान, वह विज्ञान जिसके द्वारा मन और विविन पहलों वि इस प्रकार से कैस आप कह सकते हैं कि psychology का सामदिक ऐर्थ होगा कि आपके आत्मा का विग्यान यह तो आप उम्मिद करते हैं कि आप समझ गए होंगे कि मनोविज्ञान क्या है दोस्तों आपके मन वहवार मानसी करियाओं का अध्यान है विज्ञानिक अध्यान क्या है मनोविज्ञान है अब आईए तीसरा प्रशन मनोविज्ञान के एक परिभासा देख लेते हैं फिर आप बातनी इसकी नर ने कहा है कि मनोविज्ञान क्या है वहवार एम अनुभव का विज्ञान है क्रो एंड क्रो इन्हों ने कहा था कि मनोविज्ञान मानव वहवार वह मानव संबंदू का अध्यान है ठीक है यह कहा था क्रो एंड क्रो चलिए उमीद करते हैं मनोविज्ञान आ और आपके वहवारों का अध्यान है तो जब मनोविज्ञान आपके अनुभा और आपके वहवारों का अध्यान है तो शिक्षा मनोविज्ञान क्या होगा सिक्षा मनुविज्यान वह होगा जो आपके सिक्षा में हुए वहवारों का अध्यान करता है रही जो आपके सिक्षा में मिले अनुभावों का अध्यान करता है वही तो सिक्षा मनुविज्यान होगा तो अब इसी चीज़ को सिक्षा मनुविज्यान दो सब्दों का योग ह सिक्षा और मनुविज्ञान अता साब्दिक अर्थ होता है सिक्षा सम्मंदित मनुविज्ञान चीक है बिल्कुल आसान सब्दों में मिलेगा आपको दूसरे सब्दों में यह मनुविज्ञान का वहवारिक रूप से तथा सिक्षा की परकिरियां में मानव वहवार का अध् अध्यान करने वारा विज्ञान है ठीक है कोई दिक्कत नहीं बहुत अचा अब आईए थोड़ा सा हम देख लेते हैं यहां पर सिक्षा मनुसे के वहवार में परिवर्तन करती है और मनुविज्ञान ऐसा विज्ञान है जो मानव वहवार के सभी रूपों का अध्यान करता ह इस तरह से सिक्षा और मनुविज्ञान दोनों ही मानव व्यक्तित्यों के विकास सम्बंदित है सिक्षा मनुविज्ञान का अधार ही मनुविज्ञान है जिस तरह से समान्य व्यक्ति के व्यक्तिकत आच्रण का अध्यान और नियमों का अध्यान करता है कौन सा मनुविज ठीक उसी परकार से सिच्छा मनमविज्ञान एक विशेज परकार के व्यक्ति आधरित विद्याले अथवाव विद्याले के बाहर शिक्षा प्राप्त करने वाली विद्यार्थियों के आचeredव वहवार्ण का अध्यान करता ह। दोस्तों, सीम्पल सी बात है, आपका इसका PDF मिल लेगा, आपको स्क्रीश्रोट लेगा, कहने का साफ मतलब ये है, कि सिक्षा मनुविज्यान वो है, कि सिक्षा के शेत्र में मनुविज्यान का इस्तमाल सिक्षा मनुविज्यान कराता है, और सिक्षा से संबंदित आपके मान प्रशन आते ही आते हैं आप जब पेपर देख आएगा तो मैं इस ये वीडियो मिलेगा आप वहां तमसे बात करेंगे तो इसकी परिभासा आप बिल्कुल याद कर लीजिए समझ लीजिए इनके जो अनाम है मनुविज्यानिकों के वह मत फूलिएगा क्रो इन क्रो ने कहा ता कि सिख्छा मनुविज्यान व्यक्ति के जनम से लेकर मृति तक सीखने के अनुभाओं का वरल्व व्याख्या करता है क्रो के अनुसार सिख्छा मनुविज्यान सैचिक प्रस्तितियों के मनुविज्यानिक पक्ष का अध्यान करता है वही बात हो गई में सिख्षा मनुविज्ञान की परिवासा दी जाती है और दोस्तो आपके स्टिफन की अनुसार स्टिफन जी ने कहा था कि सिख्षा मनुविज्ञान सिक्षा विकास का क्रमबद अध्यान है सैचिक विकास का कि एक बच्चे के सैचिक किरिया में कितना उसका विकास हुआ तो सैचिक विकास का क्रमबद अध्यान क्या क्या दाता है दोस्तों सिक्षा मनुविज्यान कराता है स्टिफन कैनु सार उमीद करते हैं मनुविज्ञान, मनुविज्ञान की परिवासा, सिक्षा मनुविज्ञान और सिक्षा मनुविज्ञान की परिवासा आपको समाज में आ गई होगी अब most important है आपसे प्रश्ण कई बार ये पूछा क्या है कि सिक्षा मनुविज्ञान का छेत्र क्या है इससे पहले फिर से सुन लीजिए कि सिक्षा से सम्मधित मनुविज्ञान आपके सैचिक विकास का वेग्यानिक अध्यान से चान तो जब आप मनुविज्ञान का इस्तमाल करेंगे तो सिक्षा के छेतर में मनुविज्ञान का इस्तमाल कहा कहा कर सकते हैं सैचिक, निर्माण एवं परामर्स किसी विद्यार्ती को आप निर्देश देंगे या परामर्स देंगे तो वहाँ पे आप सैचिक वनो विज्ञान का इस्तमाल कर सकते हैं ठीक है पाठिक्रम के निर्माण में जuch आप पाठिक्रम बनाएंगे पहला तो दिसा निर्देश, दूसरा पार्ठेक्रम निर्मान और दिसरा अध्यान विदी जब आप पढ़ाएंगे तब इस बात का अध्यान रखेंगे उसके बाद सीखना यानि अधिगम में इसका सिख्छा मनुविज्यान का इस्तमाल होता है और यह सामूह मनुविज्या अब आपको करना क्या है अगर आपसे लॉंग आंसर में पूछता है तो इन पॉइंट के अंदर आपको एक्स्प्लेइन करना पड़ेगा अपने मन से ठीक है मैं आपको फिर से बता दूं कि मनुविज्यान का छेत्र कहा होता है सिख्छा निर्देशन आप्रामर्स पाठे तो अभी तक आप बिल्कुल समझ चुके होंगे कि सिख्छा और मनुविज्यान में बड़ा घनेश संबंध है इसी एक के बिना दूसरे का अस्तित्व नहीं है ठीक उसी प्रकार से यहां पे लिखा किया है देखिए वर्तमान में सिख्छा को प्रभावसाली उपयोगी ब रखना चाहिए आज की पूरी तरह आज की सिख्छा पूरी तरह से बाल केंदर है अर्था हर एक चीज हम बालक को केंदर में रखके सोचते हैं अर्था इसका परिडाम यह हुआ कि सिख्छा और मनुविज्यान एक दूसरे के बहुत निकट आगे दोस्तों यह थीरी है थो वास्तो में मनोविज्यान जहां मन की गहराईयों में पहुँच कर विबिन मानसिक क्रियाओं का अध्यर कर मानोव की अनभूति और वहवार का तथ्यपुण विशलेसर करती है वहीं दोस्तों सिख्छा जो है समाजिक परिकरिया है जो मानो वहवार में उदेश से पून प ठीक है तो यह हो गई सिक्षा और मनुविज्ञान में समद्ध थोड़ा सा और इसको देख लेते हैं दोस्तों कि आज की इस जटिल दुनिया में बगएर मनुविज्ञान की सहायता से सिक्षा प्रदान करना संभव नहीं है इस बात के संदर में ड्रेवर का यह कथन देखिय की ड्रेवर ने क्या कहा दा मनुविज्ञान एक महत्पूर्ट तत्व है और बीना मनुविज्ञान की सहायता से हम सिख्षा की समस्याओं को हल नहीं कर सकते क्योंकि पाठ समागरी के चैयन में बालक की रूचईयों और चामताओं को घ्यात करने में बाल वेहवार को समझन में मनुविज्ञान क्या करता है, सहायता करता है, entraron औरansenक्यान सीखने के नियमों सिधानतों का ज्यान कराकर सीखन सीखने से प्रकिरिया को सहच बनाता है, बालकों में समिस्टित बौधिक सारेख विकास में मनुविज्ञान की आहम भूमिका रहती है। दोस्तों मनुविज्ञान और सिक्षा में घंदिस संबंद आपको कहने का मतलब यह था अब आई एक बड़ा अच्छा प्रशना आप से यह भी कई पर पूछता है कि एक अध्यापक के लिए एक अध्यापक के लिए मनुविज्ञान के क्या उप्योगता है मतलब या फिर आपको इससे भी समझ सकते हैं कि एक अध्यापक के लिए मनुविज्ञान का क्या महतु है तो देखिए सिक्षा मनुविज्ञान सिक्षा संबंदी समस्याओं का वीवेचना मिसलेशर और समधा सबसे परमूख कौन है अध्यापक की तो अध्यापक कच्छा में चलने वाली वास्तविक शिख्शा परेक्यायो tom का निर्देशक होता है जो अध्यापक कहता है वही होता है वह छाथ्रों के समुख सीखने की कि प्रस्तितीओं को प्रस्तुत करता है। time का मर्ण प्रतास करता है। अठा किसी अध्यापक के लिए सिक्षहामनुवज्यान का ज्ञान अत्य आवस्यक महत्तुण वह अवफ्य होगी है।। चलिएा समझ में आकई। अब सिक्षा मनुविज्ञान के ग्यान के आभाव में कोई अध्यापक अपने कारे को कुसलता पुर धंबादित नहीं कर सकता है। आदुनिक समय में सिक्षा मनुविज्ञान ग्यान ही अध्यापक की सफलता का रहस्य होता है। अपने सिक्षण कारे को सफल बनाने के लिए, चात्रों को सिखने को सरल बनाने के लिए, सहज वा अनंदमय बनाने के लिए, अध्यापक को क्या होना जाजे closure दोस्तोiban igual music का उपयोग करना चाहिए. तो इसलिए क्या है? मनुविज्यान आपके लिए बहुत जरूरी है अगर आप point wise बात करें कि कुछ हम point wise लिखना चाहते हैं तो देखिए सिक्षा मनुविज्यान अध्यापक को साध्य दिरिश्टिकोड़ मतलब right perspective देता है चीजों को समझने के लिए सिक्षा मनुविज्यान कच्छा में उप्यूक सैचिक वातावरान उत्पन करता है और अगर अलग point की बात करें तो सिक्षा मनुविज्यान अध्यापक को छात्रों के प्रती प्रेम, सहानुभूती समदर्सी वहवार को अपनाने में साहता करता है और सिक्षा मनुविज्यान अध्यापक के स्रेष्ट विध्यों की जानकारी देता है और सिक्षा मनुविज्यान अध्यापक को बाल सुभावदता वहवार ग्यान से परचित कराता है तो यह होगा है दोस्तों कुछ points करके सिक्षा, MANUVIGयान अध्यापक के लिकिया और आवस्या के हैं हमने यहां पे लिखा है ठीक है आए कुछ और दीखते हैं जैसे सिक्षा, MANUVIGयान सिक्षा के यह स्वेत्र के छेठlar व्यक्तिकत्व, विविनता को ध्यान को ध्यान में रहत के डिडिता है और शिक्षा मनुमू भिज्यान पहर निर्माड करने में सहाईता करता है तो चली यह तो बात हो गई सिच्छा के लिए नुभभ कर्ण की उप्योगिता अगर माणली जी केवर आपसे प्रश्नन जी पूछिते कि सित्चा मनुभझ्यान की उप्योगिता करता है सिक्षा मनुभी ज्ञान के मिहत्य के बारे मैं इसी बिन्दों को लिखेंगे जली दोस्तूं सबसित क्ष Prix का प्रयोग क्या त्परेंगे फॉल्स परियोग किया था ह। और कोहलर बग ने चिंपैंजी पर क्या किया था परयोग किया था जीन पियाजे ने अपने बच्चों पर क्या किया था परयोग किया था इनी सारे परयोग से हुआ क्या हमें प्राप चला कुछ सिधान्त निकले कुछ ग्यान निकले हमने बच्चों के वहवारों का अध्यान किया हमने सीखने की प्रकिलिय का अध्यान किया तो मनो है मनोवी ग्यान में पर्योगात्मक विधी का कндर महतु है कि हमें सच्ची नुलीचिए ग्चान मिल जाती हा और व्यजानिक तोर पे पर्योगात्मक तरीके से प्रूफ की हुई एक अस्पष्ठ ग्यान हमें मिल जाता है ठीक है एक विधी मिल जाती है अब परियोगात्मक विधी के बारे में अगर पूछ दे कि सिक्षा मनुविज्ञान में परियोगात्मक विधी सबसे अधिक महत्पूर्ण विधी माने जाती है परियोगात्मक विधी में सिच्छक या परियोग करता छात्रो बच्चों के अंदर एक संबन्द साफित किया जाता है कि अ दोस्तो आप परियोगात्म कर रहे हैं जब परियोगात्मक से नियंत्रित आवलोकर विधी भी कहते हैं ठीक है और इसी सारे कंट्रोल सिच्वेशन में ही तो थॉन डाइक ने बिल्ली पर प्रयोग गिया था तभी उन्होंने प्रयास व्तुरुटी का सिधान दिया ठीक है तो कहने का मतलब मोटा-मोटी और पर यह कि प्रयोगात्मक विधी होती है जिसमें हम परयोग करते हैं आप बच्चों के सीखने पर परयोग कर सकते हैं ठीक है तो इसको हम प्रयोगात्मक विधी कहते हैं चलिए बहुत से इसी के सिमिलर एक चीज आती है कि निरिक्षण विधी निरिक्षड वीदी में क्या होता है जब बच्चे इसको इंग्लिज में कहते है अब्जर्वेशन में तर्ड इसका मतलब जब बच्चे अब्जर्व करके किसी चीजों पर से देखते हैं निरिक्षड वीदी एक प्रभावसाली अधिगम विदी के रूप में स्विकार किया जाता है बालक जितना अधिक गहन वो व्यापक निरिक्षड की छमता होगा बालक उतना ही तीब्रगती से सीखने का परियास करेगा जैसे कि James Waught ने चाय की केतली के ढखकर के उपर नीचे गिरने की प्रकिरिया का गहन निरिक्षड किया तता उस पर तारकिक रूप से विचार किया तो यह जान लिया कि भाप में सक्ती होती है इसी आधार पर उन्हेंने भाप इंजन का निर्मार किया भाप इंजन का मतलब जो रेलवे पहले भाप इंजन से चलती थी उसका निर्मान जेम्स वाट ने किया था एक बार चाय बना रहे थे तो उन्होंने देखा कि चाय का पतिली के ऊपर धकन है वो वस्प के कारण ऊपर उट रहा है तो उन्हें लगा कि आरे यार यह कैसे तो य मतलब उन्हें यह लगा कि भाप में इतनी सकती होती है को चीजों को उठा सकता है या धकिल सकता है इसी अधार पे उन्होंने भाप इंजन रेलवे का निर्मान कर दिया उन्होंने आविस्कार कर दिया तो निरिक्षण विदी का मतलब जब बच्चे खुझ से सबसे आसान तरीका है जब आप वीडियो को लाइक करेंगे मुझे समझ आ जागा कि हाँ चीज आपको फसंद आ रहे तो प्लिस लाइक कर दीजिगा चलिए यहां तक हम ने देखा दोस्तों मनोविग्यान सिच्छा मनोविग्यान दोस्तों मोस्ट इंपोर्टन टॉपिक इससे आपके कम से कम आपके 10 नंबर के प्रशन आने ही आने हैं देखे सेक्शन बी में एक प्रशन आता है और पार्टे में एक प्रशन आता है अगर किस्मत अच्छी रही तो 15 नंबर में भी इससे सवाल पूछ लिया जाता है अगर आपने समझ लिया तो आप अपनी सब् एक निरंतर चलने वाली स्वारो भौमिक प्रकिरिया है कोई दिक्कत नहीं व्यक्ति जनम से सीखना प्राराम कर देता है तो तो मृत्य प्रान तक कुछ न कुछ सीखते रहता है कोई बात नहीं अच्छी बात कहीं यहां पर प्रस्तिति अथ्वा आवसक्ता के अनुरूप सी सीखने के लिए कोई अस्थान विशेष अथ्वा कोई विशेष समय निश्चित नहीं होता व्यक्ति आवसक्ता नुसार अथ्वा प्रस्तिति वस कहीं भी किसी समय किसी से भी कुछ भी सीख सकता है सीखने को अधिगम कहते हैं समझ में आ गई बात दोस्तों बहुत अधिगम को परिभासित किया उन्होंने कहा कि अनुभो तथा प्रसिक्षड के द्वारा वहवार का उन्ययन अधिकम है अब उन्ययन का मतलब होता है अधिगम की दो और परिभासाएं देखेंगे इसकीनर ने कहा था कि अधिगम वहवार में उत्रोत्तर अनुकूल की प्रकिरिया है अधिगम मतलब आगे की तरफ अपने नए वहवारों को अधिगम का अधिगम की परिभासा आपको समझ में आ गई हो की अधिगम का अर्थ क्या है तो अधिगम एक निरंतर चलने वारी सार्मवांक प्रकिरिया जो चन्व से लेकिंगे मिर्टिय उप्रांग तक सीखता ाधिगम के लिए शीखने के लिए कोई निश्चित समय या निश्चित व्यक्ति या निश्चित अस्थान की जरूरत नहीं कहीं हो ती इनसान कहीं भी किसी से भी कुछ भी सीख सकता है और चीजों को सिख जाते हैं वहार परिवर्त होता है अर्जित वहार की प्रक्रित अस्थाईत होती है मैं एक्जांबल देदू अगर मान लोग कोई लड़का साइकल चलाना सीख रहा है तो वह उसके वहार में अस्थाई परिवर्तन हो जाता है अब यह ऐसा नहीं कि हर बार वह जब चलाएगा तो उसको पीछे परिवर्तन आ गया है सीखना जीवन पर अपने जीवन के किसी मोड़ पर सीखता रहता है ठीक है सीखना एक सवरववामिक परिक्रिया है सीखना उद्देश से पूरे ओं लक्ष निर्देशित होता है जहां किसी लक्ष को निर्देशित करके हम सीखते हैं ठीक है सीखना वात्तावरण की क्रियासी उपज है और सीखना एक प्रस्तिती दूसरे प्रस्तिती के लिए क्लिए अस्तनांत्र होता है एक्जांबल के दोर पे आपने कहीं किसी चीज को सीख लिया वैसी कोई प्रस्तिती दूसरी जगाती है उसी सीखे हुए चीज को आप आब वहाँ पे उपयोग कर सकते हैं तो सीखना काई दोस्तो अस्तह्त आन्तरित होती है एक प्रस्थितिः से दूसरे प्रस्तितिः पे चलिहerson सीखने के दोणा से ज़ते हैं मुझे से की प्राप्त की जै सकती हैं बिलकुर सई बात हैं शीखने उचित विरिधियें विकास में सहायता करता है हम जैसे ही सीखते हैं आप विरिधियें विकास होता जाता है सीखना वेतित्त को सारभॉमिक विकास में सहायता करता है हम चीजों को इतना वेतित्त को सारभॉमिक मतलब और सीखने के तवारा चीवन के लक्षों की प्राप्ति में सहायता मिलती है और दोस्तों सीखना एक समयोजन है एड़ेस्टमेंट भी है और अधिगम में सदय और सही दिसा में विकास होना जरूरी नहीं होता हो सकता है कभी आप कुछ लोग गलत चीजों को भी सीख लेते तो कोई जरूर नहीं कि हमेसा सही हो सकता है आप गलत तरीके से कुछ चीजों को सीख रहे है तो गलत इंपक्ट करेगा ठीक है तो कोई जरूर नहीं कि हमेंसा सही दिशा में सीखना क्या होगा जारी रहेगा चलिए यह हो गई दोस्तो अधिगम की विश्यष्था या अधिगम की प्रक्रति अगर आब हम बात करें अधिगम को प्रभावित करने वाले कारफ दोस्तो अगर आपने लास्ट यर की question paper देख कर सकते हैं तो दोस्तो देखिए इनको हमने topic wise को point में divide कर दिया पहला व्यक्तिकत कारफ एक बच्ची का अपना व्यक्तिकत कारफ होता है जो उसको प्रभावित करता है दूसरा वातावरड कारफ प्रयावरड ये कारफ ठीक है तो चलिए पहले हम उसके personal कारफ को देखते ह कितना परिपक्व है selfish interest उतकी खुद की रूची भी होनी चाहिए अगर रूची नहीं होता नहीं सीख पाएगा तो ये सारी चीज़े उसकी क्या करते है प्रभावाइद करती है और उसका स्वास्त दोस्तो अगर स्वास्त नहीं है तो वो चीजों को सही नहीं समाझ अगर हम बात करें प्रयावरिय कारक की तो प्रयावरिय कारक को भी आप फॉर्फर dho bada में डिवाया है एक उसके घर का माहौल एक उसका दोस्तो स्कुल का माहौल ठीक है grandson गहें थिदा की बात करें तो स्के अभिवावक की भूमीका यह उसके सीखनी को प्रभाइद कर सक सब स्कूल कहां पर इस्तित है, स्कूल के रूम कैसे है, स्कूल के आसपास का वातावराल कैसा है, तो यह चीज़े क्या करती हैं, दोस्तों, एक सीखने वाले को प्रभावित करती हैं, और एक टीचर का एप्टिटूर, उसकी योगिता कत्कितनी है, जो सिखार या वो कैसे हैं, reward and punishment, पुरुषकार और धंड, motivation और teaching skills या teaching method की बच्चे को जब पढ़ाया जा रहा है, तो कि मैसर से किस skills से पढ़ाया जा रहा है, ये भी चीज़े क्या करती हैं, दोस्तों, सीखने को अधिगम को प्रभावित करती हैं, दोस्तों, मनोविज्ञान, सिख्छा मनोविज्ञान और अधिगम, तीन पॉइंट आपका cover up हो गया और यकीन माई ये 15-20 नमर का आपने काम कर दिया, ठीक है, एक last point देखेंगे, फिर उसके बाद इस वीडियो को खतम करेंगे, अभी पढ़ना बहुत कुछ है, लेकिन व बहुत अच्छा दोस्तों, अगर अभी तक आप देख रहे हैं, तो मुझे अच्छा लग रहा है कि आप जूड़े हुए इस वीडियो से बहुत बहुत शुक्रिया, आप सभी का सुक्रिया, जो लोग यहां से जूड़े हुए, अभी प्रेड़ा का मतलब क्या होता है, मो मुझे लगता है कि आपको मोटिवेट होने के लिए खुद का इंट्रस्वा ज़रूरी है, खुद का अपना टार्गेट, खुद का अपना लक्ष्छ बहुत सुरूरी है, तो मैं बच्पन में महिश्वरी जी पर सुनता था, लेकिन अब मुझे लगता है कि मुझे लिए म इसका मतलब होता है कि आगे की तरफ बढ़ना, आगे की तरफ गती प्रधान करना, तो अभी प्रेनडा का तत्पर है, मोटिवेशन का तत्पर है कि आंतरिक सक्तिस है, जो किसी विशेज प्रस्तिती में व्यक्ति को अपने लक्ष तक पहुचने के लिए क्रियासील करती है, उसको जारी रखती है, दूसरे सब्दों में हम कहें, तो अभी प्रेनडा एक अंतरिक सक्ति है, जो व्यक्ति को कारे करने के लिए प्रेरित करती है, जो आपको कारे करने के लिए, कारे को शुरू करने के लिए अभी प्रेरित करती है, प्रेरित करती है, आपको उर्जा द के इस पे चल कर आपके चीज़ों को सीख सकते हैं उसका बेस्ट तरीका क्या है कि आधिगम स्वारी अभी प्रेणड़ा मोटिवेशन मोटिवेशन आपको खुद से भी मोटिवेशन होता है अब यह मोटिवेशन के प्रकार में देखेंगे गुड ने कहा था कि अभी प्रेणड़ा वे सारिक और मनोविध्यानिक दसाय हैं जो किसीकारेको करने के लिली प्रेणित करती है आप ने देखा पूरी परिभासा में आपको बस यही बात बिता ज跟ति प्रेणड़ करती है तो चल यह आपना नामिलक के परिभासा लिएगा कि अभी प्रेणड़ा व अभी प्रेनडा के मुख्य घटक कई बार दोस्तों ने मुझसे टिलिग्राम में भी पूछा है कि अभी प्रेनडा के मुख्य घटक के बारे में बताईए यह भी घटा के अभिप्रेणडा मोटिवेशन आपको कोई चीजों को स्टार्ट करता है फिर आपको उस चीज को जारी रखना है और फिर उसको और बल देना है तिव्रता से उसमें अपनी उर्जा लगानी है पर्यास उर्जा बल और भानाओं की मात्रा को बढ़ाना है तब अभिप्रेणडा के सारे घटकों का उपयोग कर पाएंगे तो अभिप्रेणडा के तीन प्रमु घटकों में क्या है दोस्तों प्रकिरिया की सुरुवात और सक्रीय प्रकिरिया को जारी रखना पर्यास सेवं उर्जा बल और भानाओं की मात्रा देना अपना पूंड संप अगर आप कोई चीज करते हैं किसी बच्चे को कह दिया कि तुम अगर आप दस में दस लाओगे तो मैं तुम्हें एक चॉकलेट दूँगा तो वह बच्चा उस चॉकलेट के लिए महनत कर रहा है वह मोटिवेट है उस चीज को करने के क्योंकि उसको चॉकलेट चाहिए त तो बाहरी उदीपक के फल सरू उत्पन होने वाली अभी प्रेणडा जब किरिया कराप इनाम या दंड तो प्रमुव बाहरी कार को करण की जाए तो इसे समूव में भी परयूग किया जा सकता है लेकिन इसकी सीखने की वैता क्या होती है तो बाहरी अभी प्रेणडा वह ह इस प्रेणडा के लिए प्रेणडा को कोई बाहरी पुरसकार की जरूत नहीं होती है अब मैं यहां पर एक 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 जामपल देना चाहता हूं तो इस वीडियो के बनाने के बाद आप ट्रस्ट में मेरी बात करें तो मुझे बहुत अच्छा लगता है यह मतलब मेरी खुद जुझकर इंटरेस्ट है मैं खुल से मॉटिवेट होता हूं कि मैं वीडियो ज़ना क्योंकि मुझे अच्छा बगता कि एक चीज एक आपको जरिया मिलता है एक सोर्च मिलता है एक वीडियो मिलता है जाहाँ पर आप चीजों को समझते हैं और सारे लोग इतने लोग धीड आपके आंतरिक क्रिया से उत्पन होती है आपकी रूची के लिए वो करते हैं तो वो क्या होता है दोस्तों आंतरिक अभी प्रेड़ा लेकिन जब आपको इनाम या दंड प्राप्त करने के लिए आप चीजों को करते हैं तो वो क्या होता है दोस्तों बाय अभी प्रेड़ा म मैं उम्मिद करता हूँ कि आपको यह चीज समझ में आ गई होंगी अगर हां तो बस वीडियो का लास्ट पॉइंट देख लिए फिर इस वीडियो को खतम करेंगे अगर अभी तक आप यहां पर जूड़े हैं तो आप सभी का बहुत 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 शुक्रिया दोस्तों आप अच्छे लोगों से हैं जो अभी तक यहां पर हैं तो प्लीज आप कमेंट करके हमें अपनी राय जरूर दें कि यह वीडियो आपको कैसी लगी और अधिगम अभीप्रेड़ा का महत्तों देख लेते हैं कि किसी बच्चे को सीखने के लिए अभीप्रेड़ा का कितना महत् जब हम बच्चा अधिगम के लिए अभीप्रेड़ित होता है तो उसके अदर एक उच्छा जगती है, curiosity उसके अंदर जगती है, सक्ति का संचालन होता है, निरंता उस चीज को जारी रखता है, लक्ष की प्राप्ती से बेचैनी दूर होना, मतलब आराम से उस चीज को मन ल जानी से दूर होना और ध्यान के अंदर करना, तो यह दोस्तों क्या होता है, अधिगम के उपराप्त करने के लिए यह उसके महतों है, अभी प्रेड़ आगे, दोस्तों आखरी बात, आप सभी का बहुत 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 शुक्रिया दोस्तों इस वीडियो को देखने के आप मुझे भी अभी प्रेडित कर सकते हैं, मौटिवेट कर सकते हैं, अपने कमेंट करके, अपने प्यारे प्यारे शब्दों से, बाकि दोस्तों यह जो पीडियो है, इस पीडियो के लिए और अब तक आपने साथियों के साथ सेयर कर दूँगा, अगर आप टेलियों से क्योंकि ये चैनल बस मेरा चैनल नहीं आप सभी के चैनल है तो बहुत बहुत शुपरिया दोस्तों पार्ट टू इसकी आएगी और पार्ट टू में हम और चीजों को देखेंगे जैसे की थौन डाइक पावल आव इसकी इंदर इन्होंने कैसे परयोग किये क्या सिधानती है इन सारी चीजों के लेखेंगे और अन्य वी चीज़ें हम जैसे की इसमें हमारा बुधी रह गया है बुधी विकास रह गया तो इन सारी भीकास की आवस्थाय रह गए इन सारे पॉइंट्स को भी हम अगले वीडियो में कफर आप करेंगे फिला इस वीडियोमे इतने हैं दोस्तो मेरी मैं उम्मेद करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो कमेंट में अपनी राय जरूर दे दोस्तो लाइक कर दीजे आपके लाइक से मुझे पता चलेगा कि ये वीडियो आपको कितना पसंद है बहुत बहुत शुक्रिया जाहिन जावरा दोस्तो अप खूब क्या लगी है बढ़तरी है जाहिन